हेलो एवरीवन, तो एक और बीमारी की एंट्री जो है भारत में हो चुकी है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ Yellow Fungus के बारे में। ब्लैक फंगस और white fungus के बाद जो है अब भारत में Yellow Fungus का केस भी सामने आया है, जो कि काफ़ी चिंता का विषय बना हुआ है सभी के लिए। तो इस वीडियो में मैं आपको Yellow Fungus के बारे में बताने वाला हूं और इसके जो केसेज आए हैं उसके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। देखिए, इस वीडियो का बनाने का मेरा उद्देश्य किसी को डराना नहीं है, बल्कि आपको अवेयर करना है जो भी सामने केसेज आ रहे हैं कोविड नाइन्टीन के बाद, क्योंकि अभी तक हम लोग जो देख रहे हैं कि ब्लैक फंगस हो, white fungus हो या yellow Fungus हो, ये केसेज जो है कोविड पेशेंट के अंदर ही पाए जा रहे हैं। तो चलिए इसके बारे में हम लोग जानते हैं। देखिए, अभी जो ब्लैक फंगस और white fungus का केसेज जो चल रहा है बहुत काफ़ी मात्रा में बढ़ रहा है और इसको एपिडेमिक भी घोषित कर दिया गया है भारत सरकार के द्वारा, यानी कि महामारी के रूप में भी ब्लैक फंगस के केसेज को घोषित कर दिया गया है। ठीक है, ये एक महामारी का रूप ले चुकी है और इसके सबसे ज़्यादा जो केसेज हैं वो फिलहाल गुजरात और उत्तर प्रदेश में मिल रहे हैं। लेकिन इन सभी के बीच में अभी मीडिया रिपोर्ट में ये एक सामने आया है कि उत्तर प्रदेश के गाजियाबाद में एक 45 साल के व्यक्ति में जो है Yellow Fungus का केस मिला हुआ है। हालांकि वो व्यक्ति जो है उसको ठीक कर दिया गया है, यानी कि उसकी मृत्यु नहीं है, बच गया वो। लेकिन Yellow Fungus जो है इसको ब्लैक फंगस और white fungus से भी ज़्यादा खतरनाक माना जा रहा है। इसका वजह यह है कि ये जो शरीर के आंतरिक पार्ट में बहुत तेज़ी से ग्रो कर रहा है, इसीलिए जो है इसको ब्लैक फंगस या white fungus से भी ज़्यादा खतरनाक माना जा रहा है। ठीक है, इससे जो बीमारी हो रही है उसको म्यूकर स्पेटिक्स कहा जा रहा है। तो चलिए जानते हैं कि ब्लैक फंगस क्या होता है, yellow sorry yellow fungus kya hai। ठीक है, Yellow Fungus के बारे में हम थोड़ा सा और डिस्कस कर लेते हैं इसमें। देखिए, जैसा कि मैंने पहले आपको बताया कि Yellow Fungus जो है शरीर के आंतरिक भागों में शुरू होता है और शरीर में जो मवाद हो जाए, यानी कि कहीं पे कोई किसी को घाव हो जाता है तो जो घाव और ठीक नहीं होता है, जो उसमें रिसाव होता है, ठीक है, उसके कारण ये जो है संक्रमण काफ़ी फैल रहा है। और ये संक्रमण जो है यानी कि Yellow Fungus का जो संक्रमण है वो ब्लैक फंगस और white fungus से काफ़ी अलग है। और जैसे जैसे ये शरीर में बढ़ता है तेज़ी के साथ ग्रो करता है और शरीर के अन्य पार्ट को भी बहुत नुकसान पहुंचाता है। ठीक है, अगर हम बात करें तो इसके चपेट में आने के बाद कोई भी घाव उसमें जल्दी ज़्यादा रिसाव होने लगता है, यानी घाव जो हम लोग कहते हैं ना अपने लैंग्वेज में पक जाता है ज़्यादा, ठीक है, और बहुत ही धीमी गति से ये ठीक होता है और आंखें जो है वो धंस जाती है, कई अंग जो है काम करना बंद कर देते हैं और मेटाबॉलिक सिस्टम जो है वो भी मनुष्य का कमज़ोर हो जाता है, ख़राब हो जाता है। ठीक है, तो इसके कुछ लक्षण को भी हम लोग देख लेते हैं।
अगर black fungus sorry yellow fungus की अगर बात करें लक्षण के, तो यहाँ पे इसका पहला लक्षण कि नाक के बंद नाक बंद हो जाना, शरीर के अंगों का शून्य होना, भूख नहीं लगना, शरीर में टूटन और दर्द होना, सुस्ती या थकान महसूस होना, शरीर में अत्यधिक कमजोरी होना, हार्ट हार्ट रेट का बढ़ जाना, कि हार्ट बीट जो है वो तेज हो जाना, शरीर में घाव से मवाद बहना <clears throat> और वेट लॉस होना। इसमें सबसे बड़ा जो चीज़ देखा गया है कि इसमें बहुत ही तेज़ी के साथ वेट का लॉस हो रहा है, यानी कि वजन में कमी आ रही है। और उसके बाद आंखों में धुंधलापन छा जाना, आंखें धसी जा, धस जाना, आंखों के किनारे किनारे जो होता है ब्लैक जैसा बन जाता है उस टाइप का बन जाना, ठीक है। तो ये कुछ इसके बहुत ही महत्वपूर्ण जो है लक्षण है। अगर ये सब किसी को लक्षण दिखाई जाता है तो उनको जो है डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए, क्योंकि सही समय पर अगर इसका इलाज हो रहा है तो राइट टाइम पर अगर इलाज होता है तो वो व्यक्ति रिकवर कर सकता है yellow fungus से। और इसमें जो बात किया जाए, बता रहे हैं ऐसे बहुत सारे डॉक्टर लोग कि ये जो बीमारी है कोई दुर्लभ बीमारी है नहीं है, और नहीं है कि ऐसा पहले बार आ गया है, ठीक है। लेकिन इसकी बात की जाए तो जो कोविड नाइन्टीन के पेशेंट है, जो उनको दवा दिया जा रहा है, इससे उनकी इम्यूनिटी पर जो प्रभाव पड़ रहा है, इसी की वजह से जो है सारे फंगल जो इन्फेक्शन अभी चल रहे हैं, चाहे हम बात करें ब्लैक फंगस की, white fungus की, या अभी जो नया आया है yellow fungus के, ठीक है। इसी की तरह इसी के कारण यानी कि इम्यूनिटी कमज़ोर होने के कारण ही जो है लोग इससे इफेक्टेड हो रहे हैं और सबसे ज़्यादा जो केसेज जो है वो कोविड नाइन्टीन पेशेंट के रिकवर पेशेंट में ही देखे जा रहे हैं, ठीक है। और इन सब का जो दवा है फिलहाल एक ही दवा है जो ये है अम्फोटेरिसिन बी, जो है ये इंजेक्शन दिया जा रहा है। हालांकि अब केसेज काफ़ी ज़्यादा बढ़ने के कारण इस दवा का भी जो है शॉर्टेज दिख रहा है, यानी कि कम होता जा रहा है। लेकिन इसका जो है उत्पादन सरकार ने कहा कि बहुत ही तेज़ी से किया जा रहा है और जिस राज्य में जैसे केसेज मिल रहे हैं उसके अनुसार उनको वो दवा प्रोवाइड कराया जा रहा है, ठीक है। और इस दवा का बात करें यानी कि इंजेक्शन की अगर हम बात करें तो ये ब्लैक फंगस हो या white fungus हो या yellow fungus हो, उन सभी में यही इंजेक्शन दिया जा रहा है तो व्यक्ति जो है रिकवर हो जा रहा है, ठीक है। तो आशा करता हूँ कि इस वीडियो में आपको समझ में आया होगा कि ब्लैक yellow fungus kya hai. अगर कोई दिक्कत हुआ है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं अगर कोई चीज़ें नहीं समझ में आई हो तो। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को जरूर लाइक कर लीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में हम लोग, तब तक के लिए धन्यवाद।